Hello friends, welcome to Veena Agarwal kitchen. आज की जो रेसिपी है वह है पाँच मिनट में बनने वाली आयरन रिच और Brain development recipe. यह बच्चों के लिए एक परफेक्ट रेसिपी है जिसे आप बच्चों को लंच, ब्रेकफास्ट या डिनर कभी भी खिला सकते हैं। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए दो चम्मच के करीब पोहा लिया है। आप पतला या मोटा किसी भी तरह का पोहा यूज़ कर सकते हैं। इसको अच्छे से साफ़ कर लेंगे और साफ़ पानी से दो बार साफ़ कर लेंगे और पानी में भिगोकर दो मिनट के लिए रख देंगे। आधी गाजर ली है, इसको साफ़ कर लिया है और छिलका निकाल दिया है। अब इसको ग्रेट कर लेंगे। एक खजूर या डेट लिया है, इसकी गुठली निकाल देंगे और छोटा-छोटा इसे काट लेंगे। दो भीगे हुए बादाम लिए हैं, इनका छिलका निकाल देंगे। एक ग्राइंडर जार लिया है, इसमें भिगोए हुए पोहा ऐड करेंगे। कटी हुई गाजर ऐड करेंगे। कटा हुआ खजूर ऐड करेंगे। बादाम ऐड करेंगे और इसमें बहुत थोड़ा सा मिल्क ऐड करेंगे। इसको ग्राइंड करके पेस्ट बना लेंगे। ग्राइंड करने के बाद स्पून से चेक कर लें कि कोई भी बड़ा टुकड़ा ना बचे। एक पैन को गर्म कर लिया है, इसमें पोहा, गाजर और ड्राई फ्रूट्स का पेस्ट ऐड करेंगे और इसको चलाते हुए एक मिनट के लिए पकाएंगे। अब इसमें बहुत थोड़ा सा मिश्री पाउडर या जैगरी ऐड करेंगे। थोड़ा सा इलायची या दालचीनी का पाउडर ऐड करेंगे और इसे एक मिनट के लिए और पकाएंगे। आप इसमें थोड़ा सा पानी या दूध और ऐड कर लें और इसकी कंसिस्टेंसी को बच्चे की एज के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लें। जैसे ही डिज़ायर्ड कंसिस्टेंसी आ जाएगी, गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। आखिर में इसमें थोड़ा सा घी ऐड कर लें, लेकिन यह ऑप्शनल है, और हल्का गर्म बच्चे को सर्व करें। इसको थोड़ा लिक्विड ही रखें क्योंकि यह ठंडा होने पर थिक हो जाता है।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस करिए जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें।